सो दोस्तों फाइनली आप लोगों के सामने खड़ी हुई है brand new Bajaj Pulsar 220F। दोस्तों कंपनी ने यहाँ पे छोटे मोटे चेंजेस किए हैं, आपको नया मीटर देखने को मिला है, कंपनी ने नया ग्राफिक दिया है और कंपनी ने यहाँ पे और भी कुछ जो चेंजेस किए उसके बारे में आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों इस वीडियो में इस बाइक के बारे में डिटेल में बात करेंगे, कंपनी ने क्या चेंजेस लाया है, क्या कुछ नया आपको इस बाइक में देखने को मिला है, सारी चीज़ आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप 220F के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इसके चेंजेस के बारे में कि कंपनी ने एक्चुअल में इसमें क्या चेंज लाया है। दोस्तों सबसे पहला जो चेंज आया है वो है दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको 220 की नई बैचिंग देखने को मिल रही है। 220 की नई बैचिंग कंपनी ने दिया है, इसे वाइट ग्राफिक में कंपनी ने इसे हाईलाइट किया है। ये सेम चीज़ आपको पल्सर 150 में भी देखने को मिला है। ये एक पहला चेंज है। दोस्तों जो दूसरा चेंज किया गया वो चेंज किया गया इस बाइक के स्पीडोमीटर में कि अब फाइनली इस बाइक में आपको फुली Digital Meter देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पे आपको जो चार्जिंग पॉइंट है दोस्तों वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि लास्ट टाइम तक नहीं आता था। तो ये मेजर जो चेंज है दोस्तों कंपनी ने इस बाइक में लाया हुआ है। ठीक, उसके बाद दोस्तों मैं बात करूँ इस बाइक के प्राइस के बारे में, तो अब जाहिर सी बात है कंपनी ने चेंजेस लाया तो प्राइस भी बढ़ाया होगा। दोस्तों अब ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस आ रही है लगभग 1,37,000। पहले आपको ये एक्स शोरूम प्राइस मिलती थी, बट अपडेट करने के बाद कंपनी ने almost two to three thousand rupees price बढ़ाया होगा। ये आपको ऑलमोस्ट 1,40,000, एक लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल रही होगी। बाकी फिलहाल मैं ऑन रोड प्राइस मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में डिफरेंस होता है, फिर आप लोग बाद में कमेंट करते हैं कि आपने गलत प्राइस बताया। That's why दोस्तों आपको ऑन रोड प्राइस मेंशन नहीं कर रहा हूँ फिलहाल। चलिए रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले मैं इसकी की ऑन करूँगा। दोस्तों जैसे हम इसकी की ऑन करेंगे सबसे पहले आपको बाइक में एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही प्रीमियम और बहुत अच्छी लगती है। आप देख पा रहे हैं कंपनी ने एलईडी जो डीआरएल लाइट है इस बाइक में, सॉरी यार पार्किंग लाइट पहले आपको मिलता है, एलईडी डीआरएल लाइट नहीं आता, इसमें पार्किंग लाइट आता है जो कि पायलट लैंप है और वो हेलोजन है। मेन लाइट में दोस्तों यहाँ पे आपको बाइक में ना दो लाइट मिलती है, एक मेन हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट है और आपको एक हेलोजन लाइट देखने को मिलता है। मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। You can see यहाँ पे आपको हेलोजन लाइट देखने को मिल रही है। इस बाइक की लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। आपको यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो टर्न सिग्नल लैंप है वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिलते हैं, ये भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छे मिलेंगे। दोस्तों इस बाइक में जो फ्रंट सस्पेंशन आते हैं वो आपको टेलीस्कोपिक आएंगे। ये आप देख पा रहे हैं कंपनी ने टेलीस्कोपिक सस्पेंशन इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। जो टायर साइज है दोस्तों फ्रंट में आपको नाइन्टी नाइन्टी नब्बे नब्बे के टायर साइज आपको फ्रंट में मिलेंगे। बात करें ब्रेकिंग के बारे में दोस्तों ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको single channel anti lock braking system देखने को मिलता है। एबीएस है लेकिन वो सिंगल चैनल एबीएस है। अगर मैं बात करूँ प्लेट साइज़ के बारे में तो फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको टू एटी टू, दो सौ बयासी एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज़ है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है।
चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में, जो कि कंपनी ने एक मेजर चेंज इस बाइक में लाया है। सबसे पहले आप की देख लीजिए, इस टाइप की की आपको बाइक में मिलेगी। दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको फुली Digital Meter आपको फाइनली देखने को मिल जाता है, जिसका हम काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे। इन कंपनी ने फाइनली यहाँ पे जो है फुली Digital Meter में काम किया है। फीचर्स के बारे में बात कर ले, सबसे पहले ये टेकोमीटर है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं। यहाँ पे आपको टाइमर देखने को मिल रहा है। दोस्तों ये इसका साइड स्टैंड इंडिकेटर है, इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिलता है। ये दिखा रहा है रिफ्यूल यानी कि फ्यूल डालिए। ये आपका ऑडोमीटर है, ठीक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी फ्यूल इंडिकेटर मिलता है और आपको ये आरपीएम भी देखने को मिलता है। एक यहाँ पे एक स्विच है जिससे आप इसे चेंज करके देख सकते हैं और क्या सेटिंग्स। देखिए एग्जिट ब्लूटूथ है, D T S I set clock दिखा रहा है, एग्जिट पल्सर, ये सारे फीचर आपको बाइक पे देखने को मिल जाते हैं। मतलब दोस्तों फीचर वाइज बाइक और भी बेहतर हो गई है पहले के कंपेयर में। बाइक में आपको सारे फीचर मिलेंगे। स्विचेस दोस्तों ये पास स्विच है, ये इसका speedometer controller, turn signal है, फोन, इंजन किल और एक सेल्फ का स्विच आपको बाइक में मिल जाता है, ठीक। यहाँ पे आपको ए ट्वेंटी की बैचिंग भी मिल जाती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों आपको बता दूँ 220 में इंजन टाइप में बजाज की तरफ से टू ट्वेंटी सी सी का oil cooled D T S I twin spark plug जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों ये मैक्सिमम पावर में 20.4 का पी एस पावर जनरेट करती है, 18.55 का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। भाई इस पावर के साथ में बाइक की जो परफॉर्मेंस है इतनी तगड़ी है ना कि एन एस टू हंड्रेड एक लिक्विड कूलिंग बाइक है, बट उसे पूरा ये टक्कर दे सकती है भाई। फुल कॉम्पिटिशन, टफ कॉम्पिटिशन देने का दम रखती है बाइक ऑयल कूलिंग होने के बाद भी, क्योंकि टू ट्वेंटी एफ एक्चुअल में भाई लेजेंड जिसे हम कहते हैं ना, वो लेजेंड बाइक है ये। दोस्तों कूलिंग सिस्टम में ऑयल कूलिंग इंजन मिलेगा। आप देख पा रहे हैं कंपनी ने छोटा सा यहाँ पे रेडिएटर यूज़ किया हुआ है। दोस्तों इस बाइक की जो बोर साइज है वो सिक्सटी सेवन एम एम है, स्ट्रोक साइज sixty two point four M M है। ये टू वॉल्व इंजन के साथ में आती है। इसमें आपको number of five speed gear box देखने को मिलेंगे। इसमें आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट क्लच आपको बाइक में मिल जाते हैं। इसमें आपको स्लीपर क्लच फिलहाल नहीं मिलता, मे बी आने वाले समय में जो है बजाज इस चीज़ में यहाँ पे अपडेट लेकर आ जाए, ठीक। तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। बात करें इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। देखिए माइलेज ना डिपेंड करता है आपके राइडिंग स्किल पे, क्योंकि हर किसी के राइड करने का जो तरीका होता है वो काफ़ी अलग होता है। बट फिर भी दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको लगभग फोर्टी टू फोर्टी फाइव के आसपास का माइलेज दे देगी। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग टेन पॉइंट फाइव सेकेंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी वन फोर्टी से मतलब वन थर्टी फाइव से वन फोर्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको इस बाइक की मिल जाती है। अब आते हैं इस बाइक के रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले आपको टू ट्वेंटी एफ की बैचिंग मिल रही है। ये बाइक के रियर सस्पेंशन है जो कि आपको ट्विन ट्विन शॉक एब्जॉर्बर मिलेंगे। वन एंड टू दो पार्ट में सीट है, इसमें मोनोशॉक नहीं आते। रियर में जो टायर से जाता है वन ट्वेंटी एटी आता है। रियर में इसमें आपको दो सौ तीस एम एम की डिस्क प्लेट मिलेगी। तो बाइक का एग्जॉस्ट जो कि काफ़ी बेसी साउंड करता है। इसके फुटेज है, फुटेज क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। जो टेल लाइट है दोस्तों वो आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिल जाता है। प्लस इसकी जो सीट है वो आपको स्प्लिट सीट बाइक में मिल जाती है। बात कर इस बाइक की डिमिनेशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल ओवरऑल जो लेंथ है वो हमें देखने को मिलती है two zero three five M M की। इसकी सीट हाइट है seven ninety five M M की। आपकी हाइट अराउंड फाइव पॉइंट टू से ऊपर है तो आप इसे कंफर्टेबल राइड कर सकते हैं। इसकी जो कर्व वेट है वो वन सिक्सटी के जी का है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको लगभग पंद्रह से सोलह लीटर के आसपास की आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। सो ये तो दोस्तों ब्रांड न्यू 220F का डिटेल स्पेसिफिकेशन review. नई 220 आपको कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।